Hello student, welcome back to my channel Dinesh sir. ये वीडियो टेंथ ट्वेल्थ सभी जो बोर्ड एग्जाम के स्टूडेंट्स हैं उन सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में मैं आपको improvement exam के बारे में काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे थे तो उसको क्लियर करना चाहूँगा। बहुत से बच्चों को कन्फ्यूजन है कि ये improvement exam क्या है, तो आओ चलो शॉर्ट में मैं आपको बताता हूँ, आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा और कम से कम टाइम में आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूँगा। जो बच्चे एक बार टेंथ या तो ट्वेल्थ स्कूल या तो कॉलेज ज्वाइन करके पढ़ते हैं वो रेगुलर स्टूडेंट होते हैं। फर्स्ट टाइम वो बोर्ड एग्जाम देते हैं टेंथ या ट्वेल्थ का रेगुलर स्टूडेंट। अगर वो स्टूडेंट किसी न किसी सब्जेक्ट में फेल हो जाए, एक या एक से ज़्यादा सब्जेक्ट में, तो फिर वे फिर से अपने ही स्कूल या कॉलेज से फॉर्म भर सकते हैं, तो उन्हें Repeater स्टूडेंट कहा जाता है और उन्हें Repeater एग्ज़ाम देनी होती है। वो स्टूडेंट जितने सब्जेक्ट में फेल हुआ है उतने ही सब्जेक्ट का उसे एग्ज़ाम देना होता है। मान लो कोई स्टूडेंट है इंग्लिश और मैथ्स में फेल हो गया, Repeater एग्ज़ाम का फॉर्म भरते समय वो सिर्फ इंग्लिश और मैथ्स का ही फॉर्म भरेगा, जिस सब्जेक्ट में पास था उसकी एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इंग्लिश और मैथ्स की एग्ज़ाम देना है उसे। ऐसे करके अगर वो इंग्लिश और मैथ्स में पास हो जाता है तो उसके पास और एक रिजल्ट आता है सिर्फ दो सब्जेक्ट का, और पहले उसके पास बाकी सब्जेक्ट के पास रिजल्ट थे, तो इस तरह से दो रिजल्ट मिला के वो पास हो जाता है। अगर फिर भी वो समझो किसी एक सब्जेक्ट में पास होता है और एक में फेल, तो वो तीसरी बार मान लो वो इंग्लिश में पास हो गया और मैथ्स में फेल हो गया, तो फिर से वो Repeater फॉर्म भर सकते हैं सिर्फ मैथ्स सब्जेक्ट का और फिर उसे पास करने की कोशिश करते हैं। तो ये हो गई Repeater एग्जाम और रेगुलर एग्जाम के बारे में। पहली बार जो एग्जाम देंगे वो रेगुलर एग्जाम होती है, फर्स्ट टाइम स्कूल या कॉलेज में जाके। ओके, इसी के साथ और एक एग्जाम होती है जिसे हम प्राइवेट एग्जाम कहते हैं। प्राइवेट एग्जाम क्या होता है? मान लो कि आपने एट या नाइन्थ तक पढ़ाई की है, आपने टेंथ की स्कूलिंग नहीं की है और आप टेंथ की एग्ज़ाम बाहर से देना चाहते हैं, यानी बिना स्कूल गए। ऐसे ही आप बारहवीं के लिए कॉलेज कभी नहीं गए, कभी अटेम्प्ट नहीं किया, आपने दसवीं या ग्यारहवीं तक पढ़ाई की है और आप बाहर से यानी प्राइवेट तरीके से सिर्फ बारहवीं की एग्ज़ाम देना चाहते हैं, आप बारहवीं के लिए कॉलेज नहीं जाना चाहते हैं, तो आपको फॉर्म नंबर सत्रह भरना पड़ता है Maharashtra Board की तरफ से। ये भी ऑनलाइन तरीके से है, इसके ऊपर डिटेल वीडियो इस चैनल पर है। ये फॉर्म नंबर सत्रह भर के बच्चे अपना रजिस्ट्रेशन कराते हैं, बाद में दिवाली के टाइम पर उनका एग्ज़ाम फॉर्म भरा जाता है और फिर उनका हॉल टिकट जनरेट होता है जो जो सेंटर अलॉट हुआ होगा वहाँ पर, और वो बच्चे जाके वहाँ से प्राइवेट जो है प्राइवेट तरीके से, मतलब उन्होंने जो फॉर्म भरा था वहाँ से हॉल टिकट कलेक्ट करते हैं और प्राइवेट एग्ज़ाम रेगुलर स्टूडेंट के साथ बैठ के ही देते हैं। अच्छा, बहुत से बच्चे जो है बोलते हैं कि ये जो Repeater एग्ज़ाम है और प्राइवेट एग्ज़ाम अगर देंगे या कॉलेज से या स्कूल से एग्ज़ाम देंगे तो रिजल्ट में कुछ डिफरेंस आता है क्या? बिल्कुल कोई डिफरेंस नहीं आता, सबका रिजल्ट बिल्कुल सेम होता है। रेगुलर कॉलेज जाने वाले स्टूडेंट और प्राइवेट या तो Repeater स्टूडेंट का जो मार्कशीट आएगा, रिजल्ट आएगा, बिल्कुल सेम रहेगा, कहीं भी नहीं लिखा रहेगा कि ये Repeater है या प्राइवेट है या रेगुलर है।
डिफरेंस ये होता है कि उनको जो एल सी मिलती है रिजल्ट के साथ, जो कॉलेज या स्कूल से पढ़ाई कर रहे हैं उनको उस स्कूल या कॉलेज की एल सी मिलेगी, और जिन्होंने प्राइवेट फॉर्म भरा था उन्हें जो Maharashtra Board का डिविजनल बोर्ड होगा उस बोर्ड के नाम का एल सी मिलेगा। आओ चलो improvement exam के बारे में बात करते हैं। ये improvement exam क्या है? तो जैसे आपने देखा regular exam, repeater exam, private exam होती है, ऐसे ही वो सारे स्टूडेंट जो सारे सब्जेक्ट में पास हो गए हैं लेकिन सेटिस्फाइड नहीं है। मान लो कोई स्टूडेंट है वो पास तो हो गया है ट्वेल्थ में या टेंथ में, बट उसे सिर्फ फोर्टी परसेंट आए हैं और उसे आगे चल के किसी कोर्स में एडमिशन लेना है जिसके लिए उसकी ग्रुपिंग होनी चाहिए या क्राइटेरिया कम से कम फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट का होना चाहिए। तो ऐसे टाइम पे अगर उसका क्राइटेरिया पूरा नहीं हो रहा है एडमिशन का, तो वैसे बच्चे जो है improvement exam देते हैं। फिर से वो सारे सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देते हैं और अपना परसेंट बढ़ाने की कोशिश करते हैं। ये भी बता दूं, अगर कोई स्टूडेंट है वो मान लो कि एक या एक से ज़्यादा कितने भी सब्जेक्ट में फेल हो गया है और वो Repeater ExamRepeaterExam नहीं देना चाहता, मतलब वो जितने सब्जेक्ट में फेल है उतना ही नहीं, वो सारे सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहता है, तो भी वो दे सकता है। उसे हम कहेंगे improvement exam. तो अगर आप सब सब्जेक्ट में पास हो या किसी एक आध सब्जेक्ट में फेल हो तो भी आप improvement exam दे सकते हो। अब बहुत से बच्चों के क्वेश्चन आते हैं कि improvement exam देने के बाद मान लो कि पहले चालीस परसेंट आया था और अब उसे सत्तर परसेंट आया है, या तो मान लो पहले चालीस परसेंट पहले आया था और अब और भी कम आ गया, पैंतीस परसेंट आ गया, तो हम आगे चल के कौन सा रिजल्ट यूज़ कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आपको बता दूं, जिस एग्जाम के मार्कशीट में ज़्यादा परसेंट होगा, पहले वाला या बाद वाला, तो आप दोनों में से कोई भी एक रिजल्ट आगे चल के एडमिशन के लिए आप एडमिशन के लिए प्रोड्यूस कर सकते हो। तो इस तरह से कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। सिर्फ एक बात याद रखना है कि जब आप रेगुलर एग्जाम देते हो उसके बाद सिर्फ आपको दो अटेम्प्ट अलाउड होते हैं improvement exam के लिए। मान लो अभी आपने मार्च फरवरी दो हज़ार बीस या मार्च दो हज़ार बीस में बोर्ड की रेगुलर एग्जाम दी स्कूल या कॉलेज में रह के, तो अगर इसके बाद आप improvement exam देना चाहते हो तो आने वाले जुलाई दो हज़ार बीस और आने वाले मार्च दो हज़ार इक्कीस में सिर्फ इन दो बार में ही आप improvement exam दे सकते हो। उसके बाद आपको चांस नहीं मिलता है, उसके बाद आप Repeater ExamRepeaterExam दे सकते हो। इस तरह से इसके साथ और भी क्लियर कर दूं कि बहुत से बच्चे जो अभी सोच रहे हैं कि ट्वेल्थ का सिलेबस चेंज हो रहा है, तो अगर वो अभी फेल हुए Repeater ExamRepeaterExam देंगे या improvement exam देंगे तो उनके लिए नया सिलेबस होगा या ओल्ड सिलेबस होगा। तो आपको बता दूं, जो बच्चे अभी इलेवेंथ से पास होकर ट्वेल्थ में जाएंगे उनके लिए न्यू सिलेबस होगा। जो बच्चे Repeater ExamRepeaterExam देंगे, ट्वेल्थ अभी अभी दिया था उन्होंने या पहले दिया था, और या तो फिर improvement exam देंगे, एक बार दे चुके हैं, उनके लिए ओल्ड सिलेबस ही रहेगा। बहुत से बच्चे पूछते हैं मुझे कि जब Repeater ExamRepeaterExam होती है या improvement exam होती है तो जो साइंस के प्रैक्टिकल्स है या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बायो के प्रैक्टिकल्स हैं, क्या वो वापस देने पड़ते हैं? हाँ बिल्कुल, वो सारे प्रैक्टिकल एग्जाम भी आपको वापस देने पड़ते हैं और नए तरीके से प्रैक्टिकल के मार्क्स और थियरी के मार्क्स जाते हैं बोर्ड में।
इसके अंदर एक आपको फ़ायदा ये है कि आपने पहली बार जो प्रैक्टिकल एग्जाम दी थी, मान लो फिजिक्स या तो साइंस का प्रैक्टिकल एग्जाम टेंथ या तो ट्वेल्थ का, तो उसका जो जर्नल होता है वो आपको वापस नहीं लिखना पड़ता। वो सेम जर्नल आप नेक्स्ट टाइम प्रोड्यूस कर सकते हो। जो प्रयोग पुस्तिका होती है, प्रैक्टिकल बुक होती है जिसे हम जर्नल कहते हैं, वो पहली बार ही आपको बनाना पड़ता है और जितने बार भी आप एग्जाम दोगे पुरानी बुक आप प्रोड्यूस कर सकते हो। तो ये सारी डिटेल हुई regular exam, repeater exam, improvement exam और प्राइवेट एग्जाम की। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। ऐसी ही जानकारियाँ चैनल पर बहुत सारी अवेलेबल हैं। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में।